हेलो एवरीवन, जय श्री कृष्णा। मैं सुनीता कच्छावा Chatori kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं vegetable suji kachori, जो टेस्टी के साथ साथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, क्योंकि इसमें खूब सारी सब्जियाँ हैं और ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही कम ऑयल में ये बनके तैयार हो जाती है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं suji kachori. मैंने यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ले ली है। मैंने यहाँ पे एक आलू ले लिया है, टमाटर, अदरक, पत्ता वाला प्याज, करी पत्ता लिया है, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। जो आपके पास में सब्जियाँ हैं वो आप ले सकते हैं। यहाँ मैंने धनिया पत्ती ली है, स्वीट कॉर्न लिया है और कुछ हरी मिर्ची ले ली है और प्याज ले ली है। इन सभी को हमें अच्छे से धो के और छोटा-छोटा काट लेना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए आप कोई भी तरह की सब्ज़ी जो आपके पास में अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये आलू अच्छे से धो लिया है, इसे हम छील लेते हैं, क्योंकि बच्चे सब्जियाँ नहीं खाते हैं तो आप जो भी सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं इसके अंदर वो ऐड कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से पहले छील लेते हैं। आलू को हमने अच्छे से छील लिया है। अब हम इसे करेंगे कद्दूकस। इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे बारीक बारीक अच्छे से इसको काट सकते हैं। यहाँ पे मैं कद्दूकस कर रही हूँ, इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा इसमें। ये सारा हम अच्छे से कद्दूकस कर लेते हैं इसको। आप चाहें तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं, चीज़ भी डाल सकते हैं, जो आप चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे आलू कद्दूकस कर लिए हैं। ये देखिए, इसे हमें दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेना है। मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है, इसमें आप ये कद्दूकस किया हुआ मैं आलू सारा डाल देती हूँ और इसे हम तीन चार बार पानी से इसको अच्छे से हमें धोना ज़रूरी है, क्योंकि इसका स्टार्च है जो सारा निकल जाएगा। तो मैं इसे तीन चार बार पानी से अच्छे से धो लेती हूँ। ये देखिए, इसका जो स्टार्च है उसको हम निकाल देंगे। ये मैंने तीन चार बार पानी से इसको अच्छे से धो लिया है। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं लेमन, ताकि जो आलू है क्रश करने के बाद में क्या होता है, बहुत जल्दी काला हो जाता है। लेमन डालने के बाद में ये बिल्कुल भी काला नहीं होगा, एकदम वाइट ही रहेगा। इसमें हम अच्छे से मिक्स करके इसे रख देते हैं। अब ये सारी सब्जियां हैं, इन सभी को हम बारीक बारीक काट लेते हैं धो के। यहाँ मैंने सभी सब्जियों को काट लिया है। प्याज के साथ में मैंने हरी मिर्ची, पत्ता वाला प्याज, टमाटर, आलू और मैंने धनिया और करी पत्ता और मैंने उसको अदरक को बारीक बारीक इसे काट लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बोल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे सूजी। यहाँ मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास में थोड़ी मोटी वाली सूजी है तो आप एक बार मिक्सी में इसको चर्न कर लीजिए। इसमें हम डाल देते हैं। हम लगभग दो कप के करीब सूजी डालेंगे। एक कप हमने डाल दिया है, ये दूसरा कप मैं डाल रही हूँ।
इसका बैटर आप दही छाछ किसी में भी बना सकते हैं। अगर दही छाछ नहीं है तो आप पानी में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे छाछ ले रही हूँ। छाछ से इसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा अच्छा आएगा। ज़्यादा खट्टी छाछ हमें नहीं लेनी है और थोड़ा थोड़ा हमें डाल के इसका बैटर बनाना है। एक साथ में हमें छाछ नहीं डालनी है। मैं थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ और इसको मिक्स करती जा रही हूँ। हम और छाछ लेंगे। अभी ये बैटर सही नहीं बना है तो इसमें मैं छाछ डालती जा रही हूँ और इसको मिक्स करती जा रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए हमारा बैटर लगभग बनके तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हींग। क्वार्टर चम्मच मैंने यहाँ पे हींग ली है। इसी के साथ में मैं एक टेबल स्पून यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ और यहाँ पे वन टीस्पून ही मैं यहाँ पे नमक ले रही हूँ। नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। या मैं जीरा ले रही हूँ हाफ टेबल स्पून और वन फोर टी स्पून के करीब मैं यहाँ पे अजवाइन लूँगी। अजवाइन आपको थोड़ा ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अब इन सभी को हमें एक बार मिक्स कर लेना है अच्छे से। ये देखिए दोबारा से ही थोड़ा गाढ़ा हो गया है, टाइट हो गया है, तो इसमें मैं ये छाछ और डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ, क्योंकि सूजी है ये एब्जॉर्ब कर लेती है, तो इसे हम अच्छे से और मिक्स कर लेते हैं। ये हम सारे मसाले इसमें मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में हम सारी सब्जियां इसमें ऐड करते हैं। ये हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम सारी सब्जियां इसमें ऐड कर लेते हैं। जो भी हमने काटी है ये सारी सब्जियां हम इसमें डाल देते हैं। जो भी आपको पसंद हो आप इसमें ऐड कर लीजिए। ये देखिए आलू एकदम वाइट ही है क्योंकि हमने इसमें लेमन डाला था। आप भी ऐसा ही कीजिएगा, नहीं तो आलू सारे काले हो जाएंगे। ये सभी हम इसमें डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये टमाटर भी मैं डाल देती हूँ और मैंने जो करी पत्ता है उसको मैंने बिल्कुल छोटा छोटा काटा है और अदरक को मैंने क्रश कर लिया है। इन सभी को हम डाल देते हैं। इसका टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आएगा करी पत्ते का। ये सब हम इसमें डाल के इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स करके इसका बैटर चेक कर लेते हैं कि ये गाढ़ा है या सही है। तो सब्जियां डालने के बाद में ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, तो हमें थोड़ा सा इसमें छाछ ऐड करनी पड़ेगी। ये हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं इसको। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलरफुल हमारा जो बैटर है बनकर तैयार हो गया है। ये मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं बची हुई छाछ जो भी है ये मैं इसमें पूरी इसमें डाल देती हूँ। तो मैंने लगभग एक ग्लास के करीब मैंने इसमें छाछ ली है, दो कटोरी सूजी में। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। बैटर को आपको बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है, इसका भी आपको ध्यान रखना है, नहीं तो जो हम बनाएंगे कचौरी वो हमसे हैंडल नहीं हो पाएगी। तो बस आपको ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है।
बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है और मैंने यहाँ पे कढ़ाई भी रख ली है। अब हम बैटर में डाल रहे हैं मीठा सोडा, बेकिंग सोडा। हमें जब बनाना है तभी ही हमें इसे डालना है, उससे पहले हमें नहीं डालना है। मैं हाफ़ टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ यहाँ पे और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि ये अच्छे से ये एक्टिवेट हो जाए। आप मीठा सोडा के बिना भी इसे बना सकते हैं तो भी ये अच्छे से बन जाएगा, पर हमें इसे अंदर से एकदम सॉफ्ट और अच्छी अच्छी जाली वाला बनाना है, इसलिए मैं यहाँ पे मीठा सोडा डाल रही हूँ और बाहर से इसे हमें क्रिस्पी बनाना है। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और यहाँ पे मैंने जो कढ़ाई ली है इसमें हम ऑयल डालते हैं। ये बहुत ही कम ऑयल में बनके तैयार हो जाती है। मैं यहाँ पे वन टीस्पून के करीब ऑयल लूँगी ताकि ये जो कढ़ाई है पूरे अच्छे से ग्रीस हो जाए और जो हम इसमें तड़का लगा रहे हैं वो अच्छे से लग जाए। यहाँ मैं वन फोर टीस्पून से थोड़ा कम राई डाल रही हूँ ताकि ये इसमें अच्छे से चटक जाए। जब ये चटकने लग जाएगी उसके बाद में हमें बैटर डालना है। यहाँ हम बैटर को अच्छे से हिला के और इसमें डालेंगे। यहाँ मैं तीन टेबल स्पून यहाँ पे बैटर डाल रही हूँ। ये तीन स्पून मैं यहाँ पे भर के मैंने यहाँ पे बैटर डाल दिया है। आपको जितनी बड़ी चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हैं, पर हमें बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं बनानी है तो इसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अब हमें इसे कवर करके दस मिनट के लिए रख लेना है। पाँच से सात मिनट होने के बाद में हम चेक करके एक बार देख लेते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल गई है और ऊपर से जब ये ड्राई हो जाए उसके बाद भी आपको पलटना है और पलटने के लिए आपको दो स्पून या कुछ भी आपको लेके उसको पलटना है बहुत ही आराम से। ये देखिए इसे हम अच्छे से पलट लेंगे और इसे दोबारा से हम कवर करके रख लेते हैं। मेरी जो कढ़ाई है काफ़ी गहरी है, आप थोड़ी गहरी कढ़ाई नहीं हो तो इसको आराम से आप पलट सकते हैं। इसे हम कवर करके सात आठ मिनट के लिए और रख देते हैं। सात आठ मिनट हो गए हैं। अब हम एक बार चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छी फूल गई है और काफ़ी अच्छी पक्के तैयार हो गई है। यहाँ पे मैं नाइफ़ डाल के देख रही हूँ। ये देखिए एकदम नाइफ़ क्लीन आया है, इसका मतलब ये हमारी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। एक बार मैं उसको उलट दूंगी ताकि दोनों तरफ से अच्छे से एक बार हम चेक कर लेते हैं। ये दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये बहुत ही अच्छी बनके तैयार हो गई है और बहुत ही हेल्दी है। ये देखिए बहुत ही सुंदर बनके तैयार हो गई है, बाहर से इतनी क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार हुई है। ये बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार हुई है। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ। ऐसे ही हम सारी बना के तैयार कर लेते हैं। वही हमें प्रोसेस करना है, थोड़ा हमें ऑयल डाल देना है और फिर हमें राई चटकने के बाद में ये बैटर डाल के और इसे कवर करके रख लेना है। दस मिनट के बाद में आप इसे चेक कर लीजिए। पंद्रह मिनट में ये बनके अच्छे से तैयार हो जाएगी। अब हम इसे कवर करके रख देते हैं।
ये हमने सारी कचौरियाँ बनाकर तैयार कर ली है। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खाने में टेस्टी है। आप भी इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे किसी भी चटनी के साथ में खा सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया है तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट डे एक अच्छी सी नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।